जय हिंद सभी भाइयों को, आप लोगों का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। भाइयों, आज एक और सेंटर की रिलेशन भर्ती आ चुकी है और इसकी जानकारी मैं आपको अपने वीडियो में देने वाला हूँ। भाइयों, अभी Dogra Regiment Centre में रिलेशन भर्ती आई है और ये उसका नोटिफिकेशन आपको दिख रहा होगा और ये सेंटर बना हुआ है अयोध्या कैंट उत्तर प्रदेश में है, जिसको फैज़ाबाद के भी नाम से जाना जाता है। और इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ, इस इस सेंटर में भर्ती इससे पहले भी आ चुकी थी इसी साल 2023 में, लेकिन अभी फिर से ये भर्ती आई है और इस बार ये भर्ती 27 नवंबर से लेकर के 4 दिसंबर तक भर्ती होनी है। और इसमें आपकी जीडी की भर्ती होनी है, क्लर्क की भर्ती होनी है और ट्रेडमैन की भर्ती होनी है। और साथ में जो बच्चे स्पोर्ट्स से भर्ती देखते हैं तो वो भी सेंटर में भर्ती देख सकते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको इस सेंटर में जीडी से भर्ती देखनी है तो इसमें आपको जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश और पंजाब के कुछ एरिया इसमें बताया गया है। जैसे पंजाब में होशियारपुर, गुरदासपुर, पठानकोट, नवा शहर और रोपड़, पंजाब के इन ज़िलों के बच्चे से भर्ती इस सेंटर में देख सकते हैं। और बाकी जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के बच्चे इस सेंटर में जीडी की भर्ती देख सकते हैं। और अगर आप ट्रेडमैन में भर्ती देखना चाहते हैं तो आप ऑल इंडिया से हो, किसी भी सेंटर से हो तो आप भर्ती सेंटर में देख सकते हैं, सिर्फ ट्रेडमैन में। और भाइयों, किलर की बात करें तो आप ऑल इंडिया से किसी भी सेंटर से हो, सॉरी, अगर आप ऑल इंडिया से हो, किसी भी स्टेट से हो, पर आपका सेंटर होना चाहिए, Dogra Regiment Centre का रिलेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, तो आप क्लर्क में भर्ती देख सकते हैं। और आपको और इम्पोर्टेंट जानकारी बता दूँ कि अगर आप इस सेंटर में भर्ती देखना चाहते हैं तो आपको इस सेंटर में सुबह चार बजे पहुँच जाना है, जहाँ पे भी इस सेंटर का लोकेशन होगा वहाँ पर। और जो भाई स्पोर्ट्स से भर्ती देखना चाहते हैं तो उनके लिए इसमें गेम भी बताया गया है कि कौन से गेम में इस सेंटर में भर्ती आई है। तो हैंडबॉल, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, इन तीन इन तीन गेम में इस सेंटर में भर्ती आई है स्पोर्ट्स के लिए, जीडी के लिए। और आपको एक और बात बता दूँ कि अगर आप स्पोर्ट्स से भर्ती देखना चाहते हैं तो आप हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर और पंजाब के जो कुछ इसमें डिस्ट्रिक्ट बताए गए हैं, जैसे होशियारपुर, गुरदासपुर, पठानकोट, नवाशहर, रोपड़, अगर आप इन जगह से बिलोंग करते हैं तो आप इस सेंटर में स्पोर्ट्स की भी भर्ती देख सकते हैं। और भाई बता दूं कि भर्ती की डेट क्या-क्या है। तो सबसे पहले हिमाचल की भर्ती है 27 नवंबर से लेकर 28 नवंबर तक, दो दिन जीडी की। और उसके बाद जम्मू कश्मीर की भर्ती है 29 नवंबर से लेकर 30 नवंबर तक। उसके बाद जो भाई ट्रेडमैन की भर्ती देखेंगे और जो भाई स्पोर्ट की भर्ती देखेंगे तो उनका इसमें ट्रायल होगा 1 दिसंबर और 2 दिसंबर।
और उसके बाद जो भर्ती का लास्ट दिन है यानी चार दिसंबर को, तो इस दिन इसमें किलर के बच्चे भर्ती देखेंगे। ये थी जानकारी जो मैंने आपको अपने वीडियो में दे दी है। अगर आपको रिलेशन भर्ती से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको आपके डाउट का रिप्लाई दे दूँगा। जय हिंद सभी भाइयों।